नमस्कार मैं हूँ आपके साथ नैना और आप देख रहे हैं न्यूस 31 उत्तराखन बागेशों में तीन दिन की भारी बारिश ने जहां ग्लेशिरों की सैर पर गए प्रेटकों की जान संकट में डाल दी है वहीं जुला प्रशाशन की भी पोल खोल कर रख दी है जानकारी के मताबिक लापता प्रेटकों की तलाश में रेस्क्यू कारे चलने के बावजूद प्रशाशन को ग्लेशर में फसे हुए लोगों की सही जानकारी नहीं है हैरानी के बात यह है कि पिंडारी कफनी और सुन्दर डुंगा जैसे जगाओ पर जाने के लिए सरकार से अनुमती लेनी पड़ती है लेकिन सरकार को इन प्रेटकों के जाने की जरा से भी भनक नहीं थी जिससे ये साफ पता चलता है कि विभाग और प्रेशाशन अपने काम को लेकर कितना गंभीर है बागेशों में पिंडारी, कफनी और सुन्दर डुंगा जाने के लिए वन विभाग में पंजीकरन कराना जरूरी होता है लेकिन 73 लोग ग्लेशर पहुँच गए और वहां फस गए लेकिन उनका पंजीकरन करना तो दूर प्रेशाशन को उनके जाने तक की भनक नहीं लगी जबकि अभी और कितने लोग गए हैं ये भी जानकारी जुला प्रेशाशन के पास नहीं है दरसल पिंडर भाटी के ग्लेशरों की सैर पड़ जाने के लिए वनविभाग कपकोट में पंजीकरन कराया जाता है जिसका डाटा प्रेटरन विभाग को भीजा जाता है ऐसे में प्रेटरन विभाग इसी डाटा के आधार पर साल भर में जुले में आने वाले विदेशी और देशी सलानियों के आंक्डे जारी करता है आपको बता दे के वन विभाग के कार्याले में पंजीकरन कराने के बाद प्रेटकों से कुछ शूलक लेकर परची काटी जाती है जिसकी जाच ग्लेशर रेंज में कराने के बाद ही प्रेटक ग्लेशेरों की सैर कर सकते हैं वहीं पंजीकरण के आधार पर प्रशाशन को पिंडारी कफनी सुन्दर ढूंगा जैसे स्थानों पर गए प्रेटको की सटीग जानकारी रहती है वहीं प्रशाशन और विभाग इसके लिए गंभीर नजर नहीं आ रहे जिसका परिणाम अब दिखाई दे रहा है जहां तीन दिन से प्रशाशनिक अमला सुन्दर ढूंगा में हताहत लोगों को रेस्क्यू करना तो दूर उनकी लोकेशन तक नहीं तलाश कर सका इतना ही नहीं बलकि कफनी ग्लेशर में भी फसे प्रेटको को रेस्क्यू नहीं किया जा सका वहीं दौली में 34 लोगों के फसने की बात की जा रही थी लेकिन रेस्क्यू के समय संख्या 42 पहुँच गई इससे साफ जाहिर होता है कि ट्रेकिंग रूटों पर जाने वालों की जानकारी और निग्रानी को लेकर प्रशाशन कतई गंभीरता से कार्रे नहीं कर रहा है अंदाजे के हिसाब से दिये जा रहे हैं उससे प्रशाशन की गंभीरता पर सवाल उठना लाजमी है हालाकि जुलादिकारी ने कहा कि अपसे सक्त नियम होंगे और आगे आने वाले सभी प्रेटों को पर खास नज़र रखी जाएगी देखीए अभी जो बीजिशना में प्राब्ध है तो इनके दवारा कहीं कोई सूचना नहीं दें गई ती जबकि यह पूड़ियरी होता है कि आगर कोई बी फॉरेस्त एरिया क्या सारा फॉरेस्ट एरिया में जाएगा तो वह पहले डिएफो के यहां पर अपना पंजी करवाएगा उसके बाद ही वह आगे भूग करेगा लेकिन ऐसी कोई सूचना हमारे यहां पर प्राप्त डिएफो कारेले में प्राप्त नहीं हुई है तो इसके भी अम लोग जो है इंक उससे बचा जा सके उत्राखंट से जुड़ी तमाम खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन दबाना ना भूले